हाय एवरीवन, मैं हूँ Sweety, welcome to Sweety real life. आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी lauki ke kopte. बहुत से घरों में लौकी किसी को पसंद नहीं आती है प्लेन। ऐसे हम जब हम बनाते हैं lauki ki sabji, यकीन मानिए जब हम जिस तरीके से मैं आज बता रही हूँ उस तरीके से lauki ki sabji बनाइएगा, बच्चे और बड़े सबको पसंद आएगी। तो चलिए लौकी के कोफ्ता बनाने के लिए मैं एक लौकी ले ली हूँ। ये 400 ग्राम लौकी है। इसको मैं इसके निकाल दूँगी। उसके बाद इसको छीलने के हेल्प से ऐसे सारे छिलके निकाल लेंगे। ऐसे ही हम सारे छिलके निकाल लेंगे। लौकी के सारे छिलके निकाल लिए हैं। अब इसको करेंगे 4 टुकड़ा। उसके बाद इसे अच्छे से हम वॉश कर देंगे। लौकी को अच्छे से वॉश कर दिए हैं। अब इसे कद्दूकस लेंगे। कद्दूकस पे इन सबको हमें घीसना है। ये बड़े वाले जो है उसी पे हमें ऐसे सबको घीस लेना है। घीसने से पहले जो वाइट वाला पार्ट है हम इसको निकाल देंगे। ये कोफ्ते में अच्छे नहीं लगते हैं, इसको सबको निकाल देंगे हम। उसके बाद इसको हम घीसेंगे। इसको बहुत आसानी से घिस जाएगी ये। सारे लौकी को मैं कद्दूकस कर ली हूँ। अब इसे इसका जो पानी है वो निकालना है हमें। तो उसके लिए मैं देखिए ये ऐसे मैं हाथ पे इसको ले लूँगी और इसको ऐसे दबाते हुए आपको आराम से पानी निकालना है। आप इसे कॉटन के कपड़े से भी निकाल सकते हैं और हाथ से भी निकाल सकते हैं। तो मैं हाथ से निकाल रही हूँ। ये देखिए इसके सारे पानी ऐसे ही निकाल लेने हैं। मैं सारे लौकी के पानी निकाल ली हूँ। अब चलिए मसाला बना लेते हैं। मसाले के लिए ले ली हूँ मैं 2 हरी मिर्च, 2 टमाटर और 1 इंच अदरक का टुकड़ा और कुछ लहसुन की कलियाँ। इसमें ले ली हूँ 2 बड़े साइज प्याज और फ़ोरन के लिए ले ली हूँ मैं तेज़पत्ता और जीरा। और मसाले में ले ली हूँ मैं हल्दी पाउडर, गरम मसाला, सब्जी मसाला, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, स्वाद के अनुसार नमक। प्याज को छोटे छोटे टुकड़े में चॉप कर लेंगे और ये लहसुन अदरक मिर्च को हम मिक्सी में पीस लेंगे। ये मैं प्याज चॉप कर ली हूँ, ये टमाटर पीस ली। अब चलिए देखते हैं। अब मैं इसे लौकी को इसमें मिलाऊंगी हरी मिर्च। मैं ये 4 हरी मिर्च ले ली हूँ। इसे आप इसमें काट के डाल दीजिए। इससे क्या होगा, सब्ज़ी स्पाइसी हो जाएगी, खाने में बहुत ही अच्छी लगेगी।
इसमें जाएगा स्वाद के अनुसार नमक। उसके बाद डालेंगे जो प्याज चॉप करके रखे थे उसी में से हम थोड़ी सी प्याज इसमें भी डाल देंगे हम, ये देखिए। उसके बाद डालेंगे आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर। उसके बाद डालेंगे इसमें बेसन, जो बहुत ही ज़रूरी चीज़ है। तो इसको हम बेसन इसमें 3-4 चम्मच डाल देंगे ताकि इसमें बाइंडिंग अच्छे से आ सके। अब इनको मैं बेसन डाल के इसको अच्छे से मिला दूँगी। देखिए इसको अच्छे से हम मिला लिए हैं। देखिए ऐसे अच्छे से मिल गया है। अब इसे हम तेल में फ्राई करेंगे। अब एक पैन गरम करेंगे। जब पैन गरम हो जाएगा उसमें डालेंगे हम कुकिंग ऑयल। ऑयल अच्छे से गर्म हो गया है। अब गैस को करेंगे मीडियम और इसमें हम एक एक करके लौकी का ऐसे पकौड़ी टाइप का डालेंगे। ऐसे ही हम कढ़ाई में सब डाल देंगे और इसे अच्छे से फ्राई करेंगे। इसको ऐसे पलट देंगे, जब नीचे से पक जाएगा, बहुत ही आसानी से पलट जाएगी ये। ये अच्छे से फ्राई हो गया है। इसे ज़्यादा गोल्डन नहीं करना है। ये देखिए अब इसको हम निकाल लेते हैं। इसके बाद और भी जो बॉल बचे हैं उसको भी हम ऐसे ही डाल के फ्राई कर लेंगे। मैं सारे पकौड़ी बना ली हूँ। देखिए अब चलते हैं छौंक लगाने। सेम पैन में ये मैं जीरा और तेज़पत्ता डाल दूँगी, इसे चटकने देंगे। जब ये सब अच्छे से चटक जाए उसके बाद डालेंगे प्याज। इसको भी हम भूनेंगे। इसको ऐसे चलाते हुए हमें 2 से 3 मिनट में ब्राउन होने तक भूनना है। प्याज अच्छे से ब्राउन हो गया है। अब इसमें डालेंगे हम टमाटर। उसी में हम डाल देंगे ये जो मसाले रखे थे वो सबको एक साथ हमें डाल देना है। इसी में डालेंगे थोड़ा सा पानी और इन सबको चलाते हुए ऐसे इस मसाले को हमें भूनना है। गैस को मीडियम ही रखिए, इसको आराम से भूनिए। मसाले को बीच बीच में हम चलाते रहेंगे ऐसे ही। देखिए मसाले अच्छे से भून चुके हैं, ये मसाले से ऑयल निकलने लगे हैं। अब इसमें डाल देंगे हम पानी।
इसी में डाल देंगे हरा धनिया। इन सबको अच्छे से मिला देंगे। इसी में डाल देंगे ये पकौड़ी, इसे भी अच्छे से मिला देंगे और इसे ढक के मीडियम फ्लेम पे 4 से 5 मिनट तक ऐसे ही छोड़ देंगे। 5 मिनट हो गया, चलिए ढक्कन हटाते हैं। वाह, देखिए सब्जी कितनी अच्छी बनी है। गैस को करेंगे ऑफ, उसके बाद इसे सर्व करेंगे। अगर मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल पर नए हैं अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। ये देखिए सब्ज़ी कितनी अच्छी बनी है, एकदम चिकन जैसा लग रहा है। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगी, आपके घर वालों को भी बहुत पसंद आएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।